ये तस्वीरे दिल्ली के माते पर शर्म की लकीरें खीच देंगी ये तस्वीरें बताएंगी कि भले ही हिंदुस्तानियों ने मंगल तक तिरंगा फैरा दिया हो लेकिन विश्वास और आस्था की कसौची पर हम अब भी भिसड़ी साबित हो जाते हैं ये वो बाबा है जो खुद को हजरत निजाम الدین का चेला बताता है आपकी कोई से समस्या है आप बताईए हल हो जाएगा आपको यहां आने की कोई जरुद ने हम आपको रास्ता बता देगा तो हल हो जाएगा बताएगा आपकी हो बाबा है जो अपने भक्तों को हर रोग से मुट्सी दिने मुता बादा करता है आपकी के अंदर आप आप खाले और जब आपको यहां आने का होगा तो आपको सपने में कोई ना कोई आपकर बता देगा जाएगा और अक्सर अंदभक्ति के शिकार ये मरीद इस दुनिया से ही मुख्ष हो जाते हैं आप समस्या बताएगे हैं उसका हाल आपको बता देंगे आप बेड़ा पार करने वाला सब चीज़ करने वाला भीया आप समझते हों कि भगवान के सिवाई खालती पे और कोई ने आपकर बता देगा से जुड़ने का मंत्र है लेकिन खुद जिसके दामन पर भोग विलास आसक्ती और बलाकार के संगीन दाग हैं दिल्ली के कोने में बैठा ये बाबा खेलता है फूंप का खेल इसलिए निकला हमारा खौफ्या कैमरा और कैद हुई बाबा की जान लेवा फूंप आज दिल्ली का एक स्टिंग देश की राजधानी दिल्ली में बैठे एक ऐसे धोंगी का स्टिंग ऑपरेशन जो खुद को भाई जान कहता है लेकिन बेबस और मजबूर लोगों की जान से खेलने में उनसे पैसे एठने में उसे तनिक भी हिचक नहीं होती आज इस धोंगी भाई जान का करेंगे परदाफाश के अगर आपका बच्चा बुखार में तप रहा हो अगर आपके बच्चे के दिल में छेद हो अगर आपकी पत्नी को बच्चा नहीं हो रहा हो तो आप क्या करेंगे अच्छे से अच्छा डॉक्टर तलाशेंगे और जल्दी इलाज कराएंगे या फिर जाड़ फूक करने वाले किसी ढोंगी के पास उसे ले जाएंगे और उसकी हर शर्त को मानेंगे इनसान भले ही मंगल ग्रह तक पहुँच गया हो लेकिन देश की राजधानी दिली में आज भी ऐसे ढोंगी की दुकान खुली हुई है आज हम आपको एक ऐसा स्टिंग ऑपरेशन दिखाने जा रहे हैं जिसको देखकर आप चौक पढ़ेंगे ये स्टिंग उस ढोंगी का है जो अंदविश्वास में डूबे लोगों का फायदा उठाता है जिस पर मरीजों के यौन शोशन तक के इलजाम है हारोप है कि इसने एक तीन साल की बीमार बच्ची को दवा खाने और डॉक्टर के पास जाने से रोक दिया और इस बच्ची की मौत हो गई खुद को भाई जान कहलाने वाले इस इनसान के खिलाफ एफ़ायर तो कई दर्ज है लेकिन दिल्ली पुलिस ने आज तक इस पर हाथ नहीं डाला है इलाका दक्षिन दिल्ली का एक तविहार यहां ला इलाज बिमारियों का इलाज चल रहा है न दवा न दुआ सिर्फ फूप जिहां यह है फूप बाबा यहां उसका दर्बार सजा है बाबा के दर पर आये हुए हैं रोगी और बाबा बन बैठा है वैद दिल्ली उसका इलाज है यह फूप शर्त यह कि फूप उसी को मिलेगी जो कोई भी और दवा न ले यानि मर्ज भले ही कितना ही संगीन क्यों ना हो इनसान के हालत कितनी ही विकट क्यों ना हो वो सिर्फ और सिर्फ फूप के भरोसे ही जिये तवा को हाथ तक न लगाए डॉक्टर के यहां भूल कर भी मत जाए आखिर यह फूप बाबा चाहता क्या है आरोप है कि यह मरीज को पहले मीठी जुबान से भरमाता है फिर धीरे अपने वश में ले लेता है दिल्ली के एकता विहार के घर में बैठा यह मायावी अपना काम यूँ ही चला रहा है इसके भनक लगते ही आई बेन सेवन ने इस कैस्टिंग ओपरेशन करने की ठानी हमारा रिपोर्टर भी रोगी बना और जब पहुंचा बाबा के पास उसकी मजलिस में हिस्सा लेने दर्वाजा एक लड़की ने खोला बाबा जल्दी प्रकट हो गया जो आप समस्या बताईए हैं उसका हाल आपको बता देंगे कि हमज रहे हैं और भेड़ा पार करने वाला थक्रणे वाल बहीं हाफ समस्ते इंगा को समझ सकते हमारी बात तो नहीं है कि कि हमारी शिवा थी यह यह संक होंगी आपको कुछ बताएंगे तो आपसे कुछ सुना आपने नए ग्रहक से ऐसी मीची बाते करने वाला अब्दुल लतीफ नाम का ये बाबा जाड़ फूक करने में उस्ताद है ना सिर्फ दिल्ली बल्कि आसपास के तमाम इलाकों के लोग भी बीमारियों से मुक्ति के मुराद लेकर इसके पास आते हैं आरोफ हैं कि ये भूक बाबा मोटी रकम एटता है महिलाओं के साथ खिलवाड करता है भूक मारने के लिए उन्हें अपने कपड़े उतारने का होक्म देता है मना करने पर जबरदस्टी तक करता है बाबा के जादू टोने में डूबी महिलाओं को एतराज हुआ तो फिर उनकी खैर नहीं बाबा के ये रंग हम आगे दिखाएंगे लेकिन इससे पहले देखिए बीमारियों और दिक्कतों का कैसा हल सुजाता है ये बाबा को अब कि कोई से समस्या है आप बताइए हल हो जाएगा आपको यहां आने की कोई जरूपने हम आपको रास्टा बताथेगा गप्लाव जल्दी पर आपको बहु कि नियुक्त नियुक्त टिक्री बचित्र हो जैसी वो मुझसे बोल को देओ तो मुह से तो बोल्देगा अगर इस वर ila के हात में होगा तुम्हारी savasya का अभप तो आपको बता दिया जाएगा नहीं होगा तो जह प्रवाह से हम इन्सान है हम बगवान नहीं है कि अई सुने हम इन्सान है भगवान नहीं हैं अब से आप हमको देखो और आप अपने आपको देखो इनको देखो हम भगवान नहीं है हमारे पास तंत्र मंत्र की विद्या नहीं सत्त विद्या है बस सत्त की राह पे चलो भाग विद्धाता बोगवार आपको इसके हाथ में अब इतो बाबा कुछ उपाय दवाई बतागे उपाय तो बता देंगे आप बताओ तो शहीं है वह संतान देंगे दिल्ली के इस फूंक बाबा के पास निसंतान दप्त्ती का इलाज है पत्नी के जिस्म पर फूक मारना और विश्वास और आस्था में अंधे बेबस लोग इस इलाज को स्विकार तक लेते हैं हम बुलिटिन में आगे एक कहानी दिखाएंगे जब ऐसी ही एक निसंतान महिला को इस बाबा ने कपड़े उतारने का हुप निया तो उसने क्या किया ये फूक बाबा अपनी जाड़ फूक को तंत्र मंत्र नहीं मानता बलकि उसे सत्य की रह बताता है इसी बीच में पैसे का खेल भी शुरू हो जाता है बाबा को मोटा चड़ावा मिलता है जिसे एक छोले में रखा जाता है ये बात माननी मुश्किल है कि दिल्ली जैसे शहर में देश की राश्ट्रिय राजधानी में ऐसे बाबाओं की दुकान अब तक खुली हुई है रहती थी उसकी दवा की गई लेकिन बेची को लाब ना हुआ तो माबाब ने दुआओं का सहरा लिया यहीं आया बाबा अब्दुल्लतीफ उसने सबसे पहले मासूम बच्ची की दवाईयां बंद करवा दी बाबा की जाड़ और फूक का सिलसला कई महीने चलता रहा लेक फिर यह पैसे परिवार ने दे दिये तब भी बच्ची की हालत बिगरती गई ठखार कर जब यह परिवार अस्पताल पहुंचा तो पता चला कि बच्ची के दिल में तो छेध है परिवार के अस्पताल और डॉक्टर के पाद जाने पर बाबा भड़क उठा मैं ठीक कर दूंगा कुछ पैसे खर्चा होंगे हम बोले कितने होंगे खर्चा तो बोले 45,000 रुपया हमें दे दो हम जार्पुक से ठीक कर देंगे इस परिवार ने बाबा के खिलाब धोका धड़ी का केस दर्च करवाया फिर भी दिल्ली पुलिस ने बाबा पर हाथ नहीं डाला उल्टे इस पिता पर एक लड़की से छड़खानी का इल्जाम लगवा दिया गया उसे जेल भिजवा दिया गया किसी तरह वो जमानत पर बाहर निकला लेकिन बेटी की तबियत और बिगड़ गई और इसी हफते सोमवार रात को वो अस्पताल में चल बसी अब अफसोस में डूबे इस पिता को अपनी गल्तिक एहसास हुआ लेकिन हैरत के बात यह है कि इस लड़की के मौत के बावजूर इस खूंग बाबा के खलाव अब तक 400 BC का ही एक केस बना गया है उसे उस मौसूम की मौत के लिए जिम्मदार बताने में पुलिस कतरा रही है बाबा के बारे में बात करने से भी पुलिस बच रही है और यह बाबा आज भी आजाद है आज भी महिलाओ को नचा रहा है मरीजों को दवाओ से दूर कर रहा है हमारे दिमाग को ए सवाल मत रहा था कि आखिर कैसे कोई अपनी बीमार बच्ची या निसंतान पत्मी को लेकर ऐसे जाड़ फूक करने वाले ढोंगी के पास जा सकता है क्या वो खुद भी अपनी बच्ची की मौत के लिए उतना ही जिम्मदार नहीं होगा लेकिन इन तमाम सवालों से दूर दिल्ली का ये फूक बावा मस्त है पुलिस या कानून का डर उससे को सुधूर है हमें भी बोला कि तुम्हें एक सपना आएगा तभी मेरे दर पर आना हुद हो जो अब आपको पर यह दो जाया है हुद आ कि आहीं आना नहीं आपको ज़ियो होत है सवाल दिल्ली पुलिस पर खड़े हो रहे हैं तीन तीने फायार के बावजूद आखिर इस ढूंगी बाबा को उस ने अब तक गिरिफ्तार क्यों नहीं किया है अब शेक कुमार दिल्ली आईबियन सेवन अब्दुल्लतीफ और भाईजान ये ढूंगी बाबा इनके गुनाहों की लिस्ट काफी लंबी है जब आईबियन सेवन की तफ्तीश आगे बढ़ी तो अब्दुल्लतीफ के खिलाफ कई और संगीन आरोप सामने आए एक आरोप ये है कि इस ढूंगी ने ज़ाड़ फूक के नाम पर एक शक्स की जान ले ली और जब एक महिला ने इसके पास इलाज के लिए जाने की कोशिश की तो लतीफ ने उसके साथ बलातकार करने की कोशिश की ये उस महिला का कहना है लेकिन किसी तरह उसके चंगूल से वो बचकर निकल भागी इन दोनों मामलों में पीड़ित परिवार ने आरोपी लतीफ के खिलाफ पुलिस में बकाइदा शिकायत की है लेकिन पुलिस ने आरोपी और गिरफतार करने में कोई दिल्चस्पी अभी तक नहीं दिखाई है जरा गोर से देखिए इस ढोंगी को ये खुद को पहुँचा हुआ फकीर बताता है ये ढोंगी दावा करता है कि उसकी फूंक में वो ताकत है जिससे हर मर्द आर जाता है लेकिन हकीकत ये है कि अब्दुल्नतीफ नाम का ये ढोंगी तंत्रमंत्र की आड़ में बेबस और मजबूर लोगों को ठक दा है आरोप तो ये भी है ये उनकी जान भी ले लेता है ये हैं संजीदा खातूं संजीदा का आरोप है कि ढोंगी अब्दुल्नतीफ जाल फूंक कर उनके पती की जान ले ले संजीदा का कहना है कि उनके पती की तबियत अक्सर खराब रेती थी उसने कई जगा अपने पती का इलाज करवा है लेकिन कुछ खास फर्क नहीं पार इसी दोरान संजीदा के मुलाकात साबिर हुसेन नाम के एक शक्स है साबिर ने संजीदा को बाबा अब्दल्लतीफ से मिलने की सुला है लतीफ ने उसके पती की दवाईयां बंद करवाई और जाड़फूंक से ठीक करने का दावाई कई दिन चली जाड़फूंक का संजीदा के पती पर कोई फ़र्फ नहीं खाने से उसकी तवीय बिगल वे और आखिरकार उसकी मौत हो संजीदा का रोफ है कि अब्दल्लतीफ ने चाड़फूंक के नाम पाई उससे दो लाख रुपे ठागी संजीदा ने दिल्ली के जैद पुर्थाने में अब्दल्लतीफ के खिलाफ शिकायत भी दर्च कराई करना चालो कर दिया लेकिन वो दूआ उनकी कोई कारगर नहीं लग रही थी उसके बाद जया है तो उन्होंने धीरे धीरे पैसे हमसे लेना शुरू कर दिये लाखो रूपिया नों ने ले लिया लाश्नोय अन्जाम यह हुआ कि हमारा शोहर नहीं रहा डित हो गई उसकी इस धोंगी बाबा पर लग रहे आरोपों की परताल के दोरान हमें जानकारी मिली कि यूपी के फ्रेजाबाद की एक महिला ने भी इसके खिलाब जैपुर ठाने में केस दर्ज करा रखा है मामले की तह तक पहुँचने के आईबियन सेवन के टीम फैजाबाद पहुचे हमसे बातचीत में पीडित महिला ने धोंगी अब्दुल्लतीफ कर यौन शोशन और बलातकार की कोशिचे से संगीन आरोप लग रहे पीडित महिला के मताबिक शादी के कई साल बाद भी उसकी गोजसूनी थी बच्चे की चाह में उसने कई येगा इलाज करा है लेकिन कोई फायदा नहीं दिल्ली में इलाज के दोरान उसकी मुलाका है शहाबुद्दीन अंसारी नाम के शक्स है जिसने उसे अबदुल्लातीफ के पास जाने की सला है पहली यह मुलाकात में उसने पीड़ता से सारी दमाएं बंद करने और अपनी दुआ लेने को पाँए पीड़ता के मुताबिक इस साल जनवरी में जब लतीफ के ठुटाने पर पहुंचे तो उसने उसे अकेले एक कम्रे में उला रहे लतीफ ने पीड़ता से कपड़े उतारने की उसने कहा कि निरवस्तर करके वो उसके शरील पर दुआ पने के जब महिला ने इंकार किया तो लतीफ जबरन उसके कपड़े उतारने की महिला का कहना है कि काफ़े मुश्किल से वो अपनी जान बचा कर वहां से भाग गए पीडिता का रोप है कि इलाज के नाम पर लतीफ ने उससे एक लाग साथ हिजार रुपए ठक लिए इस मामले में उसके पती ने लतीफ के खिलाव जैत पूर्थाने में केस भी दर्च करा रखा है साथी को उस दिन बाद पीड़ता ने अपने साथ हुई जैत पूर्थाने में किया मेरी बीबी ने सर ये करने से मना कर दिया और वो निकल के चली आई लेकिन उसके साथ इसने ये असली अलग का हरकत की कि जब कपड़े उताने के लिए मेरी बीबी ने मना किया हैरानी की बात है कि पुलिस ने महिला के शिकायत पर आरोपी लतीफ के खिलाफ कोई केस नहीं रश दिया जब आईडियन सेवन ने पुलिस से सवाल किया तो जवाब मिला बाबा लतीफ के खिलाफ धोकाड़ी का मामला दर्श का उसे डि आईउउ यूनिट को जांच के लिए भेज़ दिया गया है लेकिन महिला की शिकायत के बारे में उसे कोई जानकारी नहीं जब IBN7 ने पीडित महला की शिकायत की कौपी इलाके के DCP को दिखाई तो वो चोंग गया और तत्ताल ACP को इस मामले के तफ्तीश का आदेश दिया कानून के जानकारों का कहना है कि अगर पुलिस सकती दिखाए तो इस धोंगी बाबा को गिरफतार किया जा सकता है उनका कहना है कि लतीफ के खिलाफ गए राप्तन हत्या का केस दर्ज हो सकता है ये जो चल रहा है जो भी ये उन्होंने उनको इंड्यूस किया होगा कुछ बाते कहीं होगी शैद कुछ समझाया होगा जो कि उनके बैकावे में आके उन्होंने अपनी लड़की को प्रॉपर जगे पे नहीं दिखाया इलाज के नाम पर बेबस और मजबूर लोगों की जान से खेलने वाला लतीफ आज भी बेखौफ है और अपना धंधा कर रहा है उसके खिलाफ शुकायत करने वाले इंसाफ की आस में दर दर्बाटक रहेंगे धोंगी अब्दुल्लतीफ राजधानी दिल्ली के एक कोने में हर गुरुवार को अपना धर्बार लगा रहा है कहने को तो सरकार परशासन और पुलिस अंदविश्वास का जम कर विरोध करते हैं लेकिन जब बारी आती है कुछ करने के तो सब हाथ पर हाथ धरकर बैठे रहते हैं इसे ढूल मुल रवये का असर है कि अब्दुल्लतीफ जैसे लोग बेधड़क मासूमों की जान से खेल रहे हैं अब देखना ये है कि उसका ये ढूंग कब रुपता है अब शेक कुमार दिल्ली आईवियन से रहे इंडिया नौ बजे में आज इतना ही लेकिन भाईजान पर स्टिंग ऑपरेशन तो हमने किया अपडेट्स आपको आगे भी देते रहेंगे